हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? Welcome back to my new blog, welcome back to my new video. कैसे हैं गाइस आप लोग? उम्मीद है आप सभी अपने घर में ठीक होंगे। तो आज जो है हम अपने घर का वॉलपेपर का काम कर रहे फिर से, क्योंकि आप लोग को पता है उस दिन हमने बनाया था और यहाँ पे जो है आधा वॉलपेपर लगा था और आधा नहीं लगा था, क्योंकि वॉलपेपर हो गई थी ख़त्म और हमें आइडिया नहीं था कि और कितना लगेगा। तो चार पीस वॉलपेपर फिर से मंगाया और हमने लगाया आज। और यहाँ पे जो है लिली अपनी शैतानी कर रही है, हम अपना काम कर रहे हैं और यहाँ पे लिली अपना काम कर रही है। इसका तो काम ही है सारा दिन की शरारत करते रहे, क्योंकि सारा दिन जो है अर्श और लिली दोनों का काम एक ही है कि सबको परेशान करना है। लेकिन बहुत ही प्यारी बच्ची है मेरी, नो डाउट, ये ऐसे खेलती रहती है। जब से हमारे लाइफ में आई है अर्श और लिली, तब से हमारी लाइफ में खुशियाँ ही खुशियाँ है। देखो मैंने इसको गोद में ले लिया। और मैं एक चीज़ आप लोग को बताऊँ, इसके गले में देखिए हमने पिंक कलर का जो है एक प्यारा सा इसमें झुनझुना लगा हुआ ये ला के मैंने इसके गले में डाल दिया है। कितना प्यार करती, जब भी गोद में लेती हूँ ना पप्पियाँ लेती रहती, बहुत प्यारा लगता है। और यहाँ पे अर्श जो है हेल्प कर रहा था हमारा, जब उसका पापा यहाँ पे वॉलपेपर लगा रहे थे। गर्मी इतना ज़्यादा है कि देखो हैप्पी भी <laughs> हाफ हाफ पहन के काम कर रहे, अर्श भी यहाँ पे सेंडो पहना और मैं भी हाफ ही पहन के घर में रहती हूँ। तो हमारा आप बोल सकते हो कि हम कच्चा फैमिली है, <laughs> क्योंकि हम सभी हाफ पहन हाफ पहन हाफ टी शर्ट में रहते हैं। और लिली देखो यहाँ पे कितना सारा प्यार दे रही है मुझे, ऐसे मुझे हमेशा प्यार करती रहती है, इसलिए मुझे बहुत प्यारी लगती है। कोई आवाज़ दे तो आए ना आए, लेकिन मैं जब आवाज़ देती हूँ ना तो ज़रूर कहीं भी होती है भाग के आ जाती है मेरे पास। और यहाँ पे अर्श को नहीं, यहाँ पे लिली को नहला रहा था हैप्पी, मुझे लगा अर्श को नहला रहा है, लेकिन यहाँ पे आज लिली को नहला रहे थे, क्योंकि हर दो दिन में इसको नहला देते हैं और इसको सैनिटाइज़ भी करते हैं, क्योंकि अर्श जो है इसको लेता है पप्पिया छप्पिया, और मेरा भी बहुत सारा ये पप्पिया लेता है, तो हम इसको जो क्लीन रखते हैं बहुत ज़्यादा, क्योंकि घर में फिर स्मेल आई हमें अच्छा नहीं लगता, इसलिए जो है हम यहाँ पर लिली को नहला देते मतलब हर दो दिन में। डॉक्टर साहब ने पूछ लिया था कि क्योंकि मेरा छोटा बच्चा है तो वो परेशान ना करे, इसलिए जो है हमें इसको सैनिटाइज़ करके रखना है। तो उसने बोला था ये अच्छी बात है। तो वहाँ पे गाइस हमने जो है उसको सैनिटाइज़ वगैरह कर दिया नहलाने के बाद। और यहाँ पे देखिए नहाने के बाद कितना शरारत कर रही है, मतलब मैं उसको एक बार बुलाई तो अब उसको मेरे गोद में चढ़ना है, लेकिन मैं उसको चढ़ाऊँगी नहीं। फिर हो गया था बहुत ज़्यादा मूड ऑफ और बैठ के भी बहुत ज़्यादा रो रही थी, क्योंकि आज अगर आप लोगों ने Instagram देखा होगा तो वहाँ पे मैंने एक रील पोस्ट किया है गाइस, मैं बहुत ज़्यादा रो रही थी, क्योंकि जो घर मैंने लिया है, मैं आप लोग को बताऊँ, ये घर मैंने फंड रेस करके लिया है, क्योंकि हज़ारों लोगों ने हेल्प किया था फिर मैं ये घर खरीद पाई। जब से मैंने घर ख़रीदा है, घर में ऐसा कोई एक प्रॉब्लम नहीं जो नहीं होता है, हर एक बिल्डिंग में है, मतलब यहाँ पे जो भी है, कभी लाइट का प्रॉब्लम, कभी कबर टूट जाता है। जब से मैंने ये घर लिया है कंटिन्यू होती है। और दो तीन दिन पहले तो एकदम हद ही हो गई थी, पूरा जो टाइल है ना वो गिर गया था बैल्कनी का। बेटा मेरा वहीं पे खेल रहा था, अंदर आया दो मिनट के अंदर वो सारा टाइल जो है बैल्कनी में गिर गया। और मैंने फिर बिल्डर को कॉल किया।
कि यहाँ पे ऐसा ऐसा हुआ है, तो बिल्डर बोलता है कि ये तुम लोगों ने ही किया है। बिल्डर इतना बेकार है ना कि मैं आपको क्या ही बताऊँ। यहाँ मैं आप लोग को दिखाने के लिए जा रही हूँ कि आप देखें किस तरीके से पूरा दीवार का जो है टाइल का इस गिर गया है बेलकोनी के अंदर में, मतलब इतना बुरा गिरा है ना। यहाँ आप देखिए बिल्कुल सीमेंट का इन्होंने इस्तेमाल ठीक से किया नहीं, सिर्फ यहाँ पे जो रेती रेत का यूज़ हुआ है। और यहाँ पे जब भी मैं बिल्डर को फ़ोन करती हूँ कि सर कभी कबर्ड टूट जाता है, कभी लाइट सारे ख़राब हो जाते, तो वो कहता है कि आप लोग ही ख़राब करते हैं, ये आपका ही काम है, आप ही करते हो। वो इतना घटिया समझता है मुझे, इतना जैसे कि मैं कोई रोड साइड हूँ। गाइस मैंने चाहे डोनेशन लेके घर लिया, चाहे मैंने भीख मांग के ख़रीदा है ये घर, लेकिन ये तो है ना बिल्डर को पूरा पैसा तो मिला है, लेकिन फिर भी वो मुझे इतना बुरा बोलता है, इतना बुरा बोलता है, मतलब उसके नज़र में तो कोई इज्जत ही नहीं है। मतलब रोड साइड का जो भिखारन है ना उसकी भी इज्जत है, लेकिन ये बिल्डर के सामने मेरा नहीं। वो लगता है कि मुझे दान में उसने ही पूरा घर दे दिया, ऐसा वो बिहेवियर करता है। इसलिए मैं यहाँ पे रिक्वेस्ट कर रही थी सबको हाथ जोड़ के कि आप लोग जो भी डीएलएफ अंकुर विहार से मुझे देखते हो तो आप लोग मुझे सपोर्ट करना, बिल्डर के खिलाफ मैं क्या एक्शन ले सकती हूँ मुझे ज़रूर बताना, क्योंकि मैंने बहुत बहुत मुश्किल से ये घर लिया गाइस। मैं बहुत साल तक रेंट में थी, रेंट में पे नहीं कर पा रही थी, फिर मैंने फंड रेज करवाया, फिर मैंने ये घर लिया। दिन भर बहुत उदास थी, तो फिर उसके बाद हैप्पी ने मुझे समझाया, उसके बाद उसने बोला कि हमने रील्स डाल दिया, जिनको हेल्प करना वो ज़रूर करेंगे, मूड सेट करो। तब तो एक घंटे मैंने वीडियो बनाया नहीं। उसके बाद शाम को फिर आधा काम बाकी था ये वॉलपेपर का, तो हैप्पी ने बोला मूड ठीक करो और हम करते। उसके बाद फिर आपको पता ही है जब ऐसा हम सफ़र हो तो फिर कहाँ वो उदास रहने देता है। तो इस साइड का बाकी था वॉलपेपर, तो हम ये लगाने के लिए चढ़ गए। तो यहाँ पे हम वॉलपेपर लगा रहे थे, तो ये दीवार का तो कंप्लीट हो गया गाइस बिल्कुल, और इस दीवार का रह रहा था तो यहाँ पे भी हमने आधा लगा दिया, थोड़ा सा रह गया। चार हमने वो वॉलपेपर मंगाए थे यहाँ पे रोल, और चारों लग गए। और यहाँ पे जो फिर भी छूट गया, तो हमें दो वॉलपेपर और चाहिए वहाँ लगाने के लिए। पूरा घर का हो गया सत्यानाश वॉलपेपर लगाने में, लेकिन क्या करें, काम तो करना ही पड़ेगा। और यहाँ पे लिली को देखो हैप्पी ने क्या किया, और जब छोटा था उसका एक सैंडल था वही निकाल कर उसने पहना दिया उसको। और लिली जो है कपड़े पहली बार पहनी ये वाला, तो वो गोल गोल घूम रही थी। बच्चे यहाँ आस पड़ोस के आए हुए थे और खेल रहे थे अर्श के साथ, और बहुत ज़्यादा वो हंसने लगे उसको देख के, क्योंकि वो देखो करी रही वैसे गोल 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 घूम रही थी पहन के। बहुत ही फ़नी लग रहा था गाइस, यहाँ पे सभी हंस रहे थे, बहुत ज़्यादा हंसी आ रही थी हमें। उसके बाद यहाँ पे जो है मैं आपको क्या ही बताऊँ, मैं फिर रील्स बनाने लगी Instagram के लिए। अभी शाम के बज चुके हैं, शाम के क्या रात ही हो गया, साढ़े दस ग्यारह बज के। आप लोग देखिएगा Instagram में जाके, ये रील्स भी मैंने डाला है अपने हस्बैंड के साथ में। उसके बाद मैंने एक सैड रील बनाया वहाँ पे रात के ग्यारह बजे, लेकिन ये जो है कल मॉर्निंग में पब्लिश हो जाएगा।
सुबह साढ़े आठ बजे का मैंने शेड्यूल लगा दिया, मॉर्निंग में ये साढ़े आठ बजे पब्लिश होगा Instagram में। तो जिन्होंने भी Instagram में मुझे फॉलो नहीं किया है, आप लोग मेरे रील्स वहाँ मैं अच्छी अच्छी बनाती हूँ, आप लोग जाकर ज़रूर देखिए। आईडी जो है डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया है, सिंपल है, रेशमा सेवन फाइव ज़ीरो फाइव। तो आप लोग Instagram में जाके भी डेली का जो अपडेट होता है वो मैं डालती हूँ, डेली का स्टोरी वहाँ डलती है, तो डेली हर एक दो घंटे का करती रहती हूँ, तो आप लोग जाकर वहाँ देख लीजिएगा। यहाँ पे फिर रात हो चुकी थी, रात की बज गई ग्यारह, और यहाँ पे हैप्पी वीडियो बना रहा था, बोल रहा था देखो मैंने सारा बेड उड ठीक कर दिया है। तो मैंने बोला कि अच्छी बात है। और मैं यहाँ पे लगी हुई थी लिली के साथ, यहाँ बैठ के खेल रही थी, और अर्श जो है वहाँ पे दूध पी रहा था, क्योंकि रात के साढ़े ग्यारह बारह I think बज रहे, तो अभी हो गया सोने का टाइम। लेकिन लिली जो मुझे जाने नहीं दे रही थी, वो बहुत गोद में आके घुस रही थी। तो मैंने बोला कि चलो उसको थोड़ा प्यार कर लेते, तो यहाँ पे बैठ के मैं उसके प्यार कर रही थी और वहाँ पे अर्श दूध पी रहा था। तो हमारा काम यही है, लेकिन आज मुझे बिल्कुल भी भूख नहीं थी तो मैंने खाना भी नहीं खाया गाइस। और हैप्पी ने बेडशीट वगैरह सब हैप्पी ने सेट किया, तो सोने की तैयारी कर रहे थे। लेकिन उससे पहले मैं लिली को कर रही थी प्यार, क्योंकि जो सैनिटाइज हम लेके आए ना, तो इसका जो इसको लगाते ना तो इतना प्यारा प्यारा इसका स्मेल आता ना कि इसको पप्पियाँ लेने का बहुत मन करता। तो मैं तो इसको लेती रहती हूँ, कोई बात नहीं है, हमारी बच्ची है। तो मैं और एक चीज़ बता दूँ, अभी जो है दो इंजेक्शन लिली को लग चुका है, तीसरा इंजेक्शन अभी हैप्पी यहाँ पे टाइम दिखा रही है, देखो बारह बज गए, तुम सो नहीं रही हो, तो हमें नींद नहीं आ रहा है। संडे संडे के दिन तो फिर मस्ती का दिन है ना। तो ये तो सैटरडे नाइट को बना रही हूँ, मॉर्निंग में पब्लिश हो जाएगी सात बजे। यहाँ पे लिली मेरी प्यारी सी बच्ची को छोड़ के जाने का मेरा मन ही नहीं करता, लेकिन मैं सोच रही थी क्यों ना इसको डराऊँ मैं थोड़ा सा, तो मैं इसको डरा रही थी, लेकिन ये मुझसे डरती नहीं है। और कितने सारे लोग होते हैं, आप कमेंट देखना, बोलते कि आपको देख के डर लगता है, आपका फेस देख के डर लगता है। यहाँ तो मेरे पप्पी भी मुझसे नहीं डरता, मेरा बेटा भी मुझसे नहीं डरता, कोई नहीं डरता। मैं देखो ट्राई करती रहती हूँ कोई तो मुझसे डरे मेरे घर पे, लेकिन नहीं। देखो इतनी छोटी सी प्यारी सी दो महीने की पप्पी है, ये मुझसे नहीं डर रहे। और इतने बड़े बड़े लोग होते हैं वो मुझे कमेंट करते कि आपका फेस देख के डर लग रहा, आपको देख के डर लग रहा, लेकिन मैं क्या ही बोलूँ। लेकिन ज़िंदगी में मैंने बहुत कुछ सहा है गाइस, लेकिन मैं सच बोलूँ तो मुझे हमसफ़र इतना अच्छा मिला है कि उसने मुझे एक नई ज़िंदगी दी। जब मैं रोती रहती हूँ तब भी वो मुझे हंसाते, मुझे मनाते। देखे अभी भी वो मुझसे मजाक कर रहे थे तो मैं उसे कह रही थी मेरा बाल देखो, मेरा चश्मा देखो, <laughs> चोटी देखो बोल के हंसा रही थी। तो मैं कह रही थी कि उसको तो डराया, तुम भी थोड़ा डर के दिखा दो। मैं उसको डरा रही थी कैमरे में, वो वीडियो बना रहा था, लेकिन वो भी नहीं डरता, बोलता पागल है तू बोलकर। लेकिन गाइस मैं सच बोलूँ ना तो मुझे नई ज़िंदगी जो दी है मेरी माँ ने तो दी है, लेकिन जब शादी हुई मेरी उसके बाद आपको पता है पति का प्यार और ही होता है गाइस। तो जब से मुझे मेरा पति मिला, मैं सच में अपने लाइफ में खुद को बहुत ज़्यादा लकी समझती हूँ, उसने मुझे एक नई ज़िंदगी दी है। तो गाइस ये ब्लॉग मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ। तो आप लोग को अच्छा लगा तो लाइक कमेंट और शेयर कर देना। डिस्क्रिप्शन में हमारा सारे चैनल का लिंक है, तो आप वहाँ पे वहाँ हमें फॉलो भी कर लेना, इंस्टा फेसबुक। तो मिलता है अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय, अपना ख्याल रखना। और हमारी जोड़ी आप लोगों का कैसे लगता है ये भी ज़रूर।